नमस्कार। एक खबर आई है कि भारत सरकार ने तीन वेबसाइट्स को ब्लॉक कर दिया है और कारण नहीं बताया है। ये तीन वेबसाइट्स जिनका ताल्लुक हमारे पर्यावरण से है, हमारे एनवायरनमेंट से है और ये एडवोकेसी करती हैं। एक का नाम है लेट इंडिया ब्रीद, दूसरे का नाम है फ्राइडे फ्राइडेज फॉर फ्यूचर और तीसरी का नाम है there is no earth B. इन्होंने अपनी अलग अलग स्टेटमेंट्स जारी किए हैं, बयान जारी किए हैं कि इनकी जो वेबसाइट्स हैं they have been rendered inaccessible, मतलब लोग पहुंच नहीं पा रहे हैं, खोल नहीं पा रहे हैं उसको, ठीक है। और सर, इस सरकार पर इसने कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया है कि ऐसा क्यों हुआ है। ये लोग पर्यावरण को लेकर कर रहे हैं, तो इससे बहुत बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या मेन स्ट्रीम मीडिया के बाद और प्रिंट मीडिया के बाद जहाँ जहाँ सब सरकारी या दरबारी ज़्यादातर हो चुके हैं, अब निगाह सोशल मीडिया की तरफ है। हुँ? मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, इनके जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं वो तो काम कर रहे हैं, लेकिन इनके जो पोर्टल्स हैं वो नहीं कर रहे हैं। इन्हीं पोर्टल्स के ज़रिए लोग अपनी ऑब्जेक्शंस भी, अपने एतराज़ भी ज़ाहिर करते थे और नोटिफिकेशंस भी अपने बनवाते थे, और ये सब बंद हो गया है। अब ये सोशल मीडिया के हैंडल्स हैं लेकिन पोर्टल्स बंद हो गए हैं। उधर एक कमेंट दिया था चीफ जस्टिस ने, social media as good as gun in hand, कि सोशल मीडिया ऐसे ही है जैसे किसी के हाथ में बंदूक हो। अब इस पर काफ़ी सारे विचार हो सकते हैं कि हुआ यूँ था कि एक नेता ने प्रधान सेवक नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री आदित्यनाथ पर, योगी आदित्यनाथ पर उनको क्रिटिसाइज़ किया था, उनकी आलोचना की थी कि वो कोरोना को सही ढंग से नहीं संभाल पाए हैं। इसको लेकर उन पर मुकदमे लगा दिए गए और उनको जेल में भेज दिया गया। तब उन्होंने इलाहाबाद हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि आपको बेल मिल जाएगी, लेकिन आप 18 महीने यानी डेढ़ साल सोशल मीडिया का इस्तेमाल नहीं करेंगे। फिर वो सुप्रीम कोर्ट में गए कि भाई ऐसा कैसे हो सकता है मैं सोशल मीडिया का इस्तेमाल ना करूं। उस पर हमारे चीफ जस्टिस का ये कहना था, social media is as good as a gun in hand. और उसके बाद उन्होंने कहा, What is wrong with an order asking you not to use social media? If a court can order an accused to stay away from a gun, it can similarly ask you to stay away from social media. इसमें क्या बुराई है अगर किसी जो आरोपी जिस पर आरोप लगा है, अगर उसे कहा जाए कि तुम डेढ़ साल सोशल मीडिया को हाथ मत लगाओ। ये तो बिल्कुल वैसे ही है जैसे किसी अक्यूज़ जो होता है उसे कहा जाए कि तुम डेढ़ साल जब तक फैसला नहीं आता अपने पास कोई गन मत रखो, पिस्तौल या रिवॉल्वर मत रखो या कोई और गन मत रखो। अब फ़र्क ये है इसमें कि कुछ लोग होते हैं जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स भी होते हैं, हुँ? कुछ लोग होते हैं जो ज़राइम पेशा होते हैं, जो कातिल होते हैं, जो हत्यारे होते हैं, हाँ, चोर उचक्के भी होते हैं। अब दोनों को एक ही निगाह से देखना ये हमें कुछ थोड़ा अजीब सा लगा है, क्योंकि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो हमें हक देता है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का। हम जानते हैं कि सोशल मीडिया की वजह से मीडिया डेमोक्रेटाइज हुआ है और और भी बातें हैं, तो इसलिए इसका ज़िम्मेदारी से इस्तेमाल करना होता है। ठीक है, मैं आपको बताता हूँ कि जो हमारे हक हमें संविधान ने दिए हैं वो क्या हैं फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के, और अमेरिका में क्या हैं। ज़रा उस पे उस उस पैमाने से तोल कर देखें तो ये ज़रा अजीब सा लगता है कि 18 महीने के लिए ज़ुबान बंद कर दी जाए किसी की। वो फैज़ साहब का शेर भी है, मदाए लौह कलम छिन गई तो क्या गम है कि खून दिल में डुबोली हैं उंगलियां मैंने। हमारे एडिशनल सॉलिसिटर जनरल रहे विकास सिंह आपको बताएंगे कि हमारे हक क्या है संविधान के मुताबिक।
हमारे संविधान में राइट टू फ्री स्पीच शुरू से था 19(1)A के अंतर्गत, और जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिबेट चल रही थी तो ये हुआ कि प्रेस को भी ये राइट दिया जाए, और बाबा साहब अंबेडकर ने कहा कि प्रेस जो है हमारे सिटीजन्स ही होते हैं, इसलिए प्रेस को अलग से राइट देने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक आम नागरिक को जो राइट है वही प्रेस का भी राइट होगा। इसका नतीजा ये है कि हमारे संविधान में अगर कोई फॉरेनर अगर यहाँ प्रेस में काम कर रहा है तो वो ये मौलिक अधिकार का राइट नहीं क्लेम कर सकता, क्योंकि वो सिटीजन नहीं है, सिटीजन्स के लिए ही सिर्फ है। जबकि आप अगर अमेरिकन संविधान को देखें तो अमेरिकन संविधान में मौलिक अधिकार शुरू से नहीं था फ्री स्पीच का, पहले अमेंडमेंट से लाया गया 1789 में, और पहली अमेंडमेंट में वहां पे उन्होंने प्रेस और आम आदमी दोनों को राइट टू फ्री स्पीच दिया। तो इसलिए वहां पर अगर कोई मान लीजिए भारतीय अगर वहां के प्रेस में काम कर रहा है तो वो भी उस मौलिक अधिकार का इंसिस्ट कर सकता है कि ये मेरा मौलिक अधिकार है और हम मेरा राइट टू फ्री स्पीच है, और Congress कोई कानून नहीं बना सकता जो उस अधिकार को किसी तरह से उसका हस्तक्षेप करे। सोशल मीडिया अब इस देश में बहुत ही पावरफुल मीडिया हो गया है, और जो पहले आम आदमी न्यूज़ देख करके, टीवी के न्यूज़ देख करके या अखबार पढ़ के जो इंफॉर्मेशन लेता था, आज के दिन वो सारा इंफॉर्मेशन उसको सोशल मीडिया के अंतर्गत मिल रहा है। सोशल मीडिया अगर भारतीय नागरिक उस सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रहा है और उस सोशल मीडिया में कुछ भी डाल रहा है तो वो उसका मौलिक अधिकार है और उस अधिकार को सरकार बिल्कुल भी कोई हस्तक्षेप नहीं कर सकती। सरकार को उस राइट को मानना पड़ेगा, क्योंकि अगर सोशल मीडिया, क्योंकि आ, आप देखिए संविधान में जब प्रेस का वर्ड यूज ही नहीं किया गया है तो सोशल मीडिया में तो हर आदमी, जब संविधान में हर आदमी को, हर नागरिक को अधिकार दिया गया है तो सोशल मीडिया तो हर आदमी आज के दिन में उस अधिकार को एक्सरसाइज कर रहा है। और जो जो प्रेस का अधिकार है वो अधिकार सिर्फ इसीलिए है क्योंकि नागरिक के पास है अधिकार। इसलिए हर नागरिक जो आज चाहे पोस्ट करे सोशल मीडिया पे और उस पोस्टिंग को कोई ऑब्जेक्ट नहीं कर सकता कि भाई ये पोस्टिंग, अनलेस कि वो डेफेमेटरी हो या अनलेस कि कोई सेडिशन हो, दूसरे कोई कानून के अंतर्गत उसका उसकी मनाही हो। अदरवाइज़ वो पूरी फ्रीडम है और उस फ्रीडम को सरकार किसी तरह से उस पर रोक नहीं लगा सकता मेरे हिसाब से।
आखिर में हम यही कहेंगे कि ज़िम्मेदारी और आज़ादी एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। हम में से बहुत से लोग हैं जो सालों साल से पत्रकारिता करते आ रहे हैं, मीडिया करते आ रहे हैं। खुद मुझे ही छियालीसवां साल है ये सब करते हुए, तो हमें अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास है, पूरा पूरा एहसास होता है। और हम ये मानते हैं कि लिबर्टी मीन्स रिस्पॉन्सिबिलिटी। जो आज़ादी है हमारे पास, बोलने की आज़ादी है, अपने आप को अभिव्यक्त करने की आज़ादी है, उसका दूसरा पहलू ये भी है कि हम ज़िम्मेदारी से इसका निर्वाह करें। और फिर मुझे याद आ रहा है इकबाल मसूद हमारे यहाँ हुआ करते थे किस ज़माने में, एटीज़ में, वो क्रिटिक थे, मीडिया क्रिटिक थे। तो उन्होंने जो कहा वो अब मेरे मुझे याद आ रहा है। उनका ये कहना था कि democracy is an imperfect institution. जो हमारी लोकशाही है वो परफेक्ट नहीं है, मतलब एकदम पूरी तरह से सर्वगुण संपन्न या मुकम्मल नहीं है, इम्परफेक्ट है, उसमें खामियां हैं। Similarly free press is also imperfect. जो आज़ाद मीडिया है वो भी इम्परफेक्ट है, उसमें भी खामियां हैं। But I would rather prefer a free imperfect free press as opposed to an a gagged responsible so called responsible press. मैं फिर भी चाहूँगा कि मैं वो मीडिया चुनूँगा जो इम्परफेक्ट है, जिसमें खामियां हैं, लेकिन वो आज़ाद है, बजाय इसके कि रिस्पॉन्सिबिलिटी, ज़िम्मेदारी के नाम पर एक मीडिया का गला घोट दिया जाए, आवाज़ बंद कर दी जाए। बिल्कुल वैसे ही जैसे मैं चाहूँगा कि मैं एक इम्परफेक्ट डेमोक्रेसी चुनूँगा, एक ऐसी लोकशाही जिसमें खामियां हैं, मैं वो चुनूँगा बनिस्बत उसके कि एक ज़िम्मेदार डिक्टेटरशिप चुनी जाए। बहरहाल ये ज़रा सोचने की बात है कि हमारा बुनियादी हुकूक है, क्या अब निगाहें सोशल मीडिया की तरफ जा रही हैं जो अभी तक आज़ाद है? हमने कल भी इस विषय को उठाया था कि जिस वक्त देश में एक संकट चल रहा है, कोरोना का हो, अर्थव्यवस्था का हो, सीमा पर तनाव हो, सरहद पर तनाव हो, ऐसे में हमारे पॉलिटिशियंस को सिर्फ वही आता है जो वो जानते हैं, कैसे सरकारें गिरानी है, कैसे नई सरकारें बनानी है, किस तरह से पॉलिटिकिंग करनी है, किस तरह से जनादेश का अपमान करना है, मैंडेट की बेइज्जती करनी है, कि जनता ने जिसको वोट दिया था, जिस विचारधारा के आधार पर वोट दिया था, उसकी परवाह ना करते हुए वही खरीदो फरोख्त, तोड़ फोड़ की राजनीति। मेरा जिक्र है Sachin Pilot की तरफ और अशोक गहलोत की तरफ और Congress की तरफ, ठीक है। अभी तक भारतीय जनता पार्टी इस पूरे मामले में परमहंस की मुद्रा में है, लेकिन शुरुआती संकेत आने शुरू हो गए हैं। शुरुआती संकेत हैं कि जो बीजेपी के कार्यकाल में हमारे सॉलिसिटर जनरल रहे, अटॉर्नी जनरल माफ़ करें, मुकुल रोहतगी, और उसके अलावा महेश साल्वे जो हैं, हरीश साल्वे, वो भी बहुत करीबी माने जाते हैं। वो Sachin Pilot की तरफ से आ रहे हैं, तो ये संकेत है। उधर Sachin Pilot जो है वो बड़ी आला दर्जे की ब्रिंकमैनशिप कल तक कर रहे थे। ये भी कह रहे थे कि मुझे गांधी परिवार की नज़रों में गिराने के लिए कहा जा रहा है कि मैं बीजेपी ज्वाइन कर रहा हूँ, मैं नहीं कर रहा हूँ। साथ ही साथ वो इनसे भी संपर्क बना हुआ है। अब Rajasthan High Court में मामला चला गया तो Congress की तरफ से ये स्टेटमेंट आया है कि अब वो बहुत दूर जा चुके हैं, is gone to far. मैं एक बात स्पष्ट कर दूं कि कल कुछ लोगों ने कमेंट किया था मेरे शो पर कि आप ऐसा लगा जैसे आप Congress की तरफ से बोल रहे हैं। मैं इतना बता दूं, मैं किसी की तरफ से नहीं बोलता हूं। मैं Congress में, चाहे वो सोनिया गांधी हों, राहुल गांधी हों, प्रियंका गांधी हों, ज़िंदगी में एक दफ़े भी नहीं मिला उनसे मैं, और ना ही मेरी कोई बातचीत है उनसे, और ना ही किसी कांग्रेसी नेताओं से मेरा उठना बैठना है, ठीक है। और मैं मिलता भी नहीं हूँ, ना मैं उनके घरों में जाता हूँ, ना मैं उनको घर में इनवाइट करता हूँ। मैं इतना कहना चाहता हूँ कि 135 साल पुरानी पार्टी, एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने जिसको बनाया था, एक से बढ़कर एक बेहतरीन नेता पूरे हमारे स्वतंत्रता संग्राम के निकले, आज उसका हाल ये हो गया है कि सिर्फ एक परिवार तक सिमट के रह गई है। जब ऐसा हो जाए, जब और केंद्र की सरकार भी नहीं है उनके पास, जब एक दफ़े सेंट्रल अथॉरिटी इस ढंग से कमज़ोर हो जाए तो फिर जो क्षेत्रीय जो नेता हैं वो सर उठाने लगते हैं। जैसे एक दफ़े मुग़ल शासन में औरंगज़ेब के बाद मुग़ल साम्राज्य कमज़ोर होना शुरू हुआ, उसका पतन होना शुरू हुआ, तो जगह जगह पर छोटे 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 जितने भी क्षत्रप बोलते हैं उनको, जो रीजनल लीडर्स हैं, वो खड़े हो जाते हैं। इस वक्त तो यही हो रहा है। अगर, और ये सुन लें लोग जो मुझे इस तरह की बातें कहते हैं, जिस जब तक Congress परिवारवाद से बा-, बाहर नहीं निकलेगी तब तक उसका भविष्य कुछ नहीं है। Their bellies are not on fire. इनके नेता जो हैं सब शा-, मतलब छके हुए हैं, ये सड़क पर उतरने वाले हैं या नहीं हैं हम नहीं जानते। इसलिए अंदरूनी कलह की वजह से ही Congress में ये इम्प्लोजन हो रहे हैं, एक्सप्लोजन नहीं है, ये अंदर ही अंदर से इम्प्लोजन हो रहे हैं। बहरहाल हम उम्मीद करते हैं, तो उम्मीद ही कर सकते हैं, हमें लगता नहीं है कि ऐसा होगा कि ये नेता अपनी नाक से आगे देश को भी देखेंगे। इनको इसीलिए चुना गया था, इसलिए नहीं कि उठा पटक कुर्सी खींचना, नई सरकार बनाना, वो सरकार गिराना, इसलिए नहीं चुना गया था। हम उम्मीद करते हैं कि इनको सद्बुद्धि आए, लगता नहीं है। आखिर में रोज़ की तरह एक कविता से हम समापन करेंगे vinod dua शो का। हबीब जालिब, इनकी कविता है, देना पड़े कुछ भी हर जाना, सच ही लिखते जाना, मत घबराना मत डर जाना, सच ही लिखते जाना। बातिल की मुंहजोर हवा से जो न कभी बुझ पाए। बातिल माने जो आपके साथ नहीं है और जो अत्याचार के लिए आया हुआ है और जो जिसके खिलाफ आप लड़ रहे हैं। बातिल की मुंहजोर हवा से जो न कभी बुझ पाए, वो शमाएं रोशन कर जाना, सच ही लिखते जाना। पल दो पल की ऐश की खातिर क्या देना क्या झुकना, पल दो पल की ऐश की खातिर क्या देना क्या झुकना, आखिर सबको है मर जाना, सच ही लिखते जाना।
लौहे जहाँ पर, जहान के माथे पर, जहान के दुनिया के इतिहास में, लौहे जहाँ पर नाम तुम्हारा लिखा रहेगा यूं ही, लौहे जहाँ पर नाम तुम्हारा लिखा रहेगा यूं ही, जालिब सच का दम भर जाना, सच ही लिखते जाना। नमस्कार।
अब खबरें पाइए सबसे पहले हमारे मोबाइल न्यूज एप्लीकेशन पर। Android या iOS प्लेटफॉर्म पर जाइए, HW News Network को सर्च कीजिए, डाउनलोड कीजिए और अपनी सुविधानुसार भाषा का चयन कीजिए। खबरों की भीड़ में अपने काम की खबर पाते रहिए।